नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। मैं अनिल कुमार आज एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक और नई जानकारी के साथ, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल। तो आज जिसके बारे में मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ उसका नाम है मंदारिन बतख। हाल ही में असम में एक रेयर मंदारिन बतख दिखाई दी। विशेषज्ञों का कहना है कि यहाँ पिछली एक सेंचुरी से यह देखी नहीं गई थी। जानवरों से प्यार करने वाले सफारी विजिट से लेकर सोशल मीडिया तक अपना काफ़ी टाइम खूबसूरत जंतुओं को देखने में बिताते हैं। ऐसे लोगों को हर पल इंतज़ार रहता है कि वो कुछ नए और रेयर जानवर देख सकें। दुनिया भर के एनिमल लवर्स के लिए पिछले दिन कुछ खास रहे, क्योंकि हाल ही में असम में एक रेयर मंदारिन बतख दिखाई दी। विशेषज्ञों का कहना है कि ये बतख पिछली एक सेंचुरी से नहीं देखी गई है। सोशल मीडिया भी इस खूबसूरत पक्षी की तस्वीरों से रंगा रहा। खबर के बाहर आते ही इस खूबसूरत पक्षी के रंग बिरंगी बतख की एक झलक पाने के लिए बर्ड वॉचर्स और वाइल्ड लाइफ में इंटरेस्ट रखने वाले असम के तिनसुकिया ज़िले में पहुँचे। खबरों के अनुसार असम की मागुरी झील में मंदारिन बतख करीब 120 साल बाद देखा गया है। इस पक्षी को आखिरी बार 1902 में यहाँ देखा गया था। Wild life trust of India की एक टीम भी इस बतख को देखने के लिए वहाँ पहुँची। डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क के भीतर मागुरी झील में बीते कुछ दिनों से इस दुर्लभ और सुंदर बतख को देखने के लिए भारी भीड़ उमड़ रही है। मंदारिन बतख बेहद सुंदर होते हैं और ख़ासकर नर बतख को तो उसकी सुंदरता के चलते दूर से ही पहचाना जा सकता है। नर बतख मादा की तुलना में अधिक रंगीन होते हैं। यह पक्षी भारत में बहुत कम नज़र आते हैं। मंदारिन बतख को आखिरी बार तिनसुकिया ज़िले में रांगागोरा इलाके में डिब्रू नदी के तट पर देखा गया था।
यह विलुप्त प्राय प्रजाति का जीव नहीं है, लेकिन इसका यहाँ पाया जाना महत्वपूर्ण है। इसकी वजह यह है कि आमतौर पर यह इस इलाके में देखने को नहीं मिलता। दुनिया के सबसे सुंदर बतख कहे जाने वाले मंदारिन बतख की तलाश सबसे पहले स्वीडन के जीव विज्ञानी कार्ल लीनियस ने सत्रह सौ अट्ठावन में की थी। यह बतख चीन, जापान, कोरिया और रूस के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। तो दोस्तों, ये थी 120 साल बाद असम में दिखाई देने वाली मंदारिन बतख के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज़ लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाला हर लेटेस्ट वीडियो आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।